Hello students, my name is saifulnisbah. Welcome to my Earth Study channel. Students, आज हम आप लोगों का चैप्टर नंबर टेन जो कि आपका लास्ट चैप्टर है An Alien Hand, उसकी क्वेश्चन आंसर कंप्लीट करने वाले हैं। एक्सप्लेनेशन हम कंप्लीट कर चुके हैं, तो चलिए क्वेश्चन आंसर की तरफ बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन आपका है, How does Tillu manage to find his way to the forbidden passage? अब टिल्लू ने कैसे उस फॉरबिडन पैसेज जो था, वो जो खुफिया रास्ता था, उसका रास्ता कैसे निकाला वहाँ पर जाने के लिए? तो while his father was enjoying a short rest at home, Tillu managed to get hold of his security card. Then evading his watchful mother's eye, he made his way to the forbidden passage. A metal door ba- barred his entry. However, he had watched his father slip the magic card into a slot. अब जब उसके फादर जो हैं वो नैप ले रहे थे दोपहर में, आफ्टरनून में, तो क्या था, टिल्लू को मौका मिल गया उस फॉरबिडन पैसेज में जाने के लिए। टिल्लू ने क्या किया, अपने फादर का सिक्योरिटी कार्ड उठाया और अपनी मदर की आँखों को चकमा देते हुए वो वहाँ पर गया जहाँ पर उसके फादर जाते थे। अ, हर रास्ते से, हर रोज़ जिस रास्ते से उसके फादर जाते थे वो वहाँ पर गया एंड वहाँ पर एक मेटल डोर था, उसमें एंट्री उसने की। However, he had watched his father slip the magic card into a slot. और जैसे उसके, अ, फादर डालते थे स्लॉट में कार्ड, उसने भी बिल्कुल वैसे ही किया। He did the same and the door open noiselessly, यानी बिना आवाज़ किए वो जो दरवाज़ा था वो खुल गया। He saw a well lit passage. और वो कैसा रास्ता था, बिल्कुल लाइट लगी, बहुत सारी लाइट्स का वो रास्ता था, बहुत सारी लाइट्स वहाँ पर लगी हुई थी। Snatching the card which had come out of another slot in the wall, Tillu star- started his march along a gentle upward slope. और एक और वॉल थी जहाँ से एक और स्लॉट निकला और उसने, अ, जल्दी से उस कार्ड को खींच लिया, एक और कार्ड उसको मिला और फिर टिल्लू क्या था, वो स्लोप जैसा वो रास्ता था वहाँ पर जाने लगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड है आपका, what did Tillu hope to see once he emerged from his underground home? What did Tillu hope to see once he emerged from his underground home? Home जब वो अंडरग्राउंड होम से बाहर न-, निकला, मतलब उस रास्ते से, तो उसने क्या होप किया कि उसे क्या दिखाई देगा? तो उसे लगा कि मुझे स्टार्स और सन देखने को मिलेगा। Once he emerged from his underground home, Tillu hope to see the sun if it was day time और stars if it was night. तो अगर मैं दिन में, मतलब अगर वहाँ पर दिन होगा, डे टाइम होगा, तो मतलब सन वहाँ पर निकलेगा, और अगर रात का टाइम होगा तो स्टार्स देखने को मिलेंगे। लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं था।
क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपका, Why did Tillu's father advise him not to try to reach the surface of the planet? अब टिल्लू के फादर ने क्यों उसे एडवाइस किया कि वो ट्राई ना करे प्लानट के सरफेस पर जाने के लिए? Tillu's father advised him not to reach the surface of the planet as an ordinary person could not survive there. The reason for this was that the air at the surface was too thin to breathe and the temperature was so low that one could freeze to death. यानी फादर ने कहा कि कोई भी जो ऑर्डिनरी पर्सन होता है, कोई आम इंसान वहाँ पर नहीं जा सकता, because वहाँ पर जो एयर है वो हमारे लिए सफिशिएंट नहीं है, वहाँ हम ज़िंदा नहीं रह सकते और जो, और उसका जो टेम्परेचर है वो बहुत लो है और जिससे हमारी डेथ हो सकती है, हम फ्रीज़ के कारण मर सकते हैं, हम जम सकते हैं वहाँ पर। Question number four, what changes had occurred which forced to which forced people to live in underground homes? अब ऐसे क्या चेंजेस आए थे जिनकी वजह से लोगों को अंडरग्राउंड होम्स में रहना पड़ा? People were forced to live in underground home because the sun which had provided them with sustenance had turned hostile. It changed only slightly, but the change was sufficient to upset, upset the balance of nature on the planet. First, the birds became extinct, then the animals had the animals and finally the fishes. The superior technology of human beings enabled them to survive underground. अब लोग क्यों, लोगों को क्यों अंडरग्राउंड रहना पड़ रहा था? क्योंकि जो सन था वो इतना हमें ज़िंदा रहने के लिए जो टेम्परेचर होता है वो हमें दे ही नहीं पा रहा था, और वो क्या था, उसका टेम्परेचर बहुत बदल चुका था। It change only slightly, उसमें थोड़ा सा ही चेंज हुआ था, बट ये चेंज हमारे लिए सफिशिएंट था कि हमारा जो नेचर का बैलेंस है वो बिगड़ जाए। और फर्स्ट पहले क्या हुआ, बर्ड्स जो हैं वो उनकी डेथ होने लगी, एंड then उसके बाद एनिमल्स और फिशेस सब मरने लगे, बट टेक्नो हमारी अच्छी टेक्नोलॉजी की वजह से जो ह्यूमन बींग्स थे वो अंडरग्राउंड सर्वाइव कर पाए। ओके, पेज नंबर 71 पर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपका, Why was everyone in the control room greatly excited? तो कंट्रोल रूम में हर कोई जो था वो बहुत ग्रेटली एक्साइटेड क्यों था? Everyone in the control room was greatly excited as they had spotted a dot in an otherwise clear background on the big TV screen. They thought it, uh, it was a spacecraft but decided that it required watching. अब हर कोई कंट्रोल रूम में जो था वो ग्रेटली एक्साइटेड था because उन्हें बिग स्क्रीन पर, टीवी की बड़ी बड़ी, टीवी की बड़ी स्क्रीन पर क्या दिखाई दे रहा था, बैकग्राउंड पूरा क्लियर दिखाई दे रहा था, वहाँ पर एक डॉट दिखाई दे रहा था उन्हें, और ऐसा लग रहा था, उन्होंने सोचा वो एक स्पेस क्राफ्ट है, लेकिन उन्होंने सोचा हमें थोड़ा और देखना चाहिए। Question number second.
Was the spacecraft manned or unmanned? How do you know it? तो जो स्पेस क्राफ्ट था वो मैन था, यानी उसके अंदर कोई इंसान आया था या फिर वो मशीन, सिर्फ मशीन थी उसके अंदर। How do you know it? तो चलिए पढ़ते हैं। The space craft, और ये कैसे पता चला था? How do you know it, और ये कैसे पता चला था? The spacecraft was unmanned. तो जो स्पेस क्राफ्ट था वो अनमैंड था, यानी उसमें कोई इंसान नहीं था। Number one told the president, number one ने बताया था प्रेसिडेंट को that according to their reports के रिपोर्ट्स के according the spacecraft did not contain living beings, कि कोई भी लिविंग बींग्स उसके अंदर नहीं है। दे ओनली हैड इंस्ट्रूमेंट, सिर्फ इंस्ट्रूमेंट ही उसके अंदर हैं। Question number three, what did number one and number two suggest should be done about the alien spacecraft? अब स्पेस एलियन स्पेसक्राफ्ट के, जो एयर एलियन स्पेसक्राफ्ट थी उसके लिए क्या सजेशन दिया था number one and number two ने कि क्या करना चाहिए उसके साथ? तो नंबर वन ने कहा था कि उसे डिस्ट्रॉय कर देना चाहिए, ख़त्म करने देना चाहिए। लेकिन नंबर टू ने क्या कहा था कि हमें उसके साथ कुछ भी नहीं करना चाहिए, बल्कि हमें उसे ये पता ही नहीं लगने देना चाहिए कि हम एग्जिस्ट करते हैं या यहाँ पर कोई लाइफ भी है, ताकि वो हम पर कुछ ना कर सकें। Number one suggested that they could totally destroy the spacecraft with their missiles, but they did not have the capacity to render those crafts unoperational in space. But देखो नंबर वन ने क्या सजेस्ट किया था कि अपनी मिसाइल से हमें स्पेस क्राफ्ट को डिस्ट्रॉय कर देना चाहिए, बट वो अभी थोड़ा दूर था प्लानट से, इसीलिए हमारे पास इतनी कैपेसिटी नहीं थी कि हम उसे दूर से डिस्ट्रॉय कर पाएँ। However if they landed, और जब वो लैंड करेगा तब हम उसे डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, यानी they could render them ineffective any time they choose, यानी जब वो लैंड करेगा तब हम उसे डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। नंबर टू ने सजेस्ट किया कि number two suggested non interference and passive observation. He said that they did not know anything about the power or the intentions of the senders of the spacecrafts. तो नंबर टू ने सजेस्ट किया कि हमें कोई भी इंटरफेरेंस नहीं करना चाहिए और हमें सिर्फ ऑब्जर्व करना चाहिए, क्योंकि हमें नहीं पता कि वो उस, उनके पास कितनी पावर है और क्या इंटेंशंस है जिन्होंने ये स्पेसक्राफ्ट भेजा है। Thus they should not reveal their existence, और हमें अपनी एग्जिस्टेंस को रिवील नहीं करना चाहिए। If they destroyed the spaceships, अगर हम स्पेसशिप्स को डिस्ट्रॉय करेंगे और rendered them ineffective, they might risk revealing their existence. तो ये हमें हमारे लिए बहुत रिस्क की बात होगी, हम हमारे लिए ख़तरा हो सकता है अगर हम उन्हें ये बता देंगे कि यहाँ पर हम एग्जिस्ट करते हैं। पेज नंबर सेवेंटी थ्री पर क्वेश्चन नंबर वन है आपका, if you had to live in a home like Tillu's, what parts of life would you find most difficult, what compensations might there be? तो ये आपको खुद करना है बच्चों, ये दोनों क्वेश्चन आपको खुद ही करने हैं।
चलिए ये वाला question number first, do you think the mechanical hand was trying to do? Mechanical hand जो था वो क्या करने की कोशिश कर रहा था? The mechanical hand was trying to dig out the soil. Soil को लेने की कोशिश कर रहा था, सॉइल को उठाने की कोशिश कर रहा था सरफेस से प्लैनेट की, ठीक है, और चा-, ताकि वह एग्जामिन कर सके उस सॉइल को from the surface of the planet for examination. Question number 2, Tillu press the red button and the damage was done. What was the damage? अब टिल्लू ने जो रेड बटन था उसको प्रेस कर दिया और डैमेज जो था वो हो गया। तो वो क्या डैमेज हुआ था? By pressing the red button Tillu made the mechanical hand from the spacecraft cease to work. तो क्या हुआ था, जो स्पेस क्राफ्ट था उसमें जो मैकेनिकल हैंड था वो, वो बिल्कुल रुक गया था, यानी उस, उसने काम करना बंद कर दिया था अचानक जैसे ही उसने रेड बटन को प्रेस किया। Question number 3, where had the spacecraft come from? Spacecraft जो था वो कहाँ से आया था? The spacecraft had come from earth, यानी हमारे अर्थ से वो गया था वहाँ मार्स पर। Question number 4, on which planet do Tillu and his parents live? Tillu and his parents lived on Mars, ठीक है। तो टिल्लू और उसके पेरेंट्स कहाँ पर रहते थे? मार्स पर, जहाँ पर हमने अपने, अ, स्पेस क्राफ्ट्स को भेजा था और हमें पता चला कि वहाँ पर कोई भी एग्जिस्ट नहीं करता है। तो चलिए बच्चों, आपके जो क्वेश्चन, क्वेश्चन आंसर है वो यहीं पर कंप्लीट होता है। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.